नमस्कार। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि हर इंसान के जीवन में दुख आता है, लेकिन इंसान की क्षमता दुख सहन करने की अलग अलग होती है। इस संसार में इंसान चार तरह से दुख सहन करता है। चार तरह के इंसान होते हैं दुख सहन करते हैं। वो कोई किस प्रकार से दुख सहन करता है, कोई किस प्रकार से करता है। भगवान ने उन चारों तरह का दुख कैसे सहन किया जाए उसका प्रकार बताए हैं। अब आप वो दुख किस तरह से सहन करते हो ये आपके ऊपर है। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में बहुत करेक्ट और बहुत ही स्पष्ट बताया है। वो चार तरह के दुख सहन करने के तरीके क्या हैं ये देखिए। कोई उस दुख को अवसर समझकर आगे बढ़ जाता है। किसी इंसान के जीवन में दुख आता है, विपत्ति आती है, संकट आती है, तो कुछ इंसान क्या होते हैं, उस दुख को अवसर समझते हैं। उनके जीवन में दुख आया है तो वो देखते हैं यार हो सकता है कि कुछ अच्छा हो अपने जीवन में, कुछ नया रास्ता संभालने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं, अंदर से धैर्यवान होते हैं, साहसी होते हैं, उस दुख को अवसर समझते हैं और आगे बढ़ते हैं। वहां रुकते नहीं है, उस दुख को अवसर समझकर आगे बढ़ जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं उस दुख को अपने जीवन का अंत कर लेते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनमें धीरज नहीं होता, जिनमें धैर्य नहीं होता। उनके जीवन में दुखों का पहाड़ आता है ना, तब वो अपने आप के जीवन का अंत कर देते हैं। उनको लगता है कि हमारे जीवन में दुख आया है तो ये दुख अब दूर नहीं हो पाएगा, हमें अपने जीवन का अंत कर लेना चाहिए। और वो क्या करते हैं, वो अपने आप का सुसाइड कर लेते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं क्योंकि वो उस दुख को सहन नहीं कर पाते। तो जीवन में जब भी दुख आए तो कभी भी ये मत करना कि नहीं ये दुख मेरे से दूर नहीं हो पाएगा, और अपने जीवन का अंत मत करना। कुछ लोग दुख को तुरंत स्वीकार करके आगे बढ़ते हैं। कुछ लोगों के जीवन में भी दुख आता है, लेकिन वो क्या करते हैं, वो ये देखते हैं कि दुख और सुख तो इंसान के जीवन में आता रहता है। उनके जीवन में दुख आया है ना, तो वो दुख स्वीकार करके आगे बढ़ जाते हैं। हाँ दुख आया है कोई बात नहीं, आगे भी सुख आएगा। वो अपने आगे की मंजिल ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। कुछ इस तरह के लोग होते हैं। वो नहीं कि उस दुख आया है तो अपना जीवन अंत कर लेंगे या वहीं रोते रहेंगे, वहीं बैठे रहेंगे, नहीं।
दुख आया उनके जीवन में, तुरंत स्वीकार किया और तुरंत अपने काम पे लगे। हाँ, दुख आया है तो सुख भी आएगा, वो तुरंत काम पे लगे। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वहीं ठहर ठहर कर उस दुख का शोक मनाते रहते हैं जीवन भर। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, उनके जीवन में दुख आता है तो बस दुख, वो बस रोते रहते हैं और बस जिन जीवन भर भगवान से और दुनिया से शिकायत करते रहते हैं, हमारे जीवन में ऐसा दुख क्यों आया, हमारे जीवन में ऐसा दुख क्यों आया। वो जीवन भर अपने उस दुख का शोक मनाते रहते हैं, मनाते रहते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि इस संसार में चार तरह के लोग होते हैं जो दुख को अलग अलग तरह की सहन करने की शक्ति रखते हैं। लेकिन भगवान कहते हैं कि वही इंसान सबसे बेहतर इंसान है जो दुख को तुरंत स्वीकार करके आगे बढ़ता है। वही इंसान आगे बढ़ पाता है, वही इंसान जीवन में कुछ कर पाता है। क्योंकि सुख दुख तो एक दिन और रात की तरह है। दिन आई है तो रात भी आएगी और रात आई है तो दिन भी आएगी। दुख को स्वीकार करो। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि दुख को स्वीकार करो, आपके जीवन में दुख आया तो उसे स्वीकार करो और आगे बढ़ो। वहीं ठहर कर शोक मत मनाओ, दुख को लेकर अपने जीवन का अंत मत करो। दुख को अवसर समझो और दुख को तुरंत स्वीकार करो और आगे बढ़ो। तभी ये जीवन चक्र आपका सही तरीके से चलता रहेगा और आप जीवन में सफलतापूर्वक जी पाओगे।